नमस्कार, हेलो, welcome. बिज बज़ देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं नेहा बाथम। आज हम बात करेंगे किशोर बियानी के फ्यूचर ग्रुप की। कैसे किशोर बियानी ने रिटेल कारोबार में अपना सिक्का जमाया और आज ये कंपनी कर्ज में डूब गई है। कर्ज चुकाने के लिए कंपनी को हिस्सेदारी बेचनी पड़ रही है। किशोर बियानी को रिटेल कारोबार का किंग कहा जाता है। एक छोटी सी दुकान से किशोर ने रिटेल स्टोर्स का जाल पूरे देश में फैला दिया, लेकिन आज किशोर बियानी की फ्यूचर रिटेल कर्ज में डूब गई है। कर्ज कम करने के लिए फ्यूचर ग्रुप अपने इंश्योरेंस जॉइंट वेंचर में हिस्सेदारी बेच सकता है। फ्यूचर ग्रुप का इटली के जनरल ग्रुप के साथ जॉइंट वेंचर है। इस डील के लिए फ्यूचर ग्रुप ने कई निवेशकों से बातचीत शुरू कर दी है। 2007 में फ्यूचर ग्रुप ने इटली के जनरल ग्रुप के साथ जॉइंट वेंचर किया था। इस जॉइंट वेंचर को फ्यूचर जनराली इंश्योरेंस के नाम से जाना जाता है। इस वेंचर में दोनों की पचास फीसदी हिस्सेदारी है। फ्यूचर जनराली इंश्योरेंस में फ्यूचर ग्रुप अपनी हिस्सेदारी बेचने के लिए True North, Hero FinCorp, Kotak Mahindra Bank जैसे निजी इक्विटी निवेशकों से बात कर रहा है। फ्यूचर ग्रुप ने इन्वेस्टमेंट बैंक यूबीएस को इस प्रस्तावित बिक्री के लिए खरीदार खोजने की जिम्मेदारी दी है। फ्यूचर ग्रुप को इस सौदे के जरिए 30 से 35 करोड़ डॉलर जुटाने की उम्मीद है। इस रकम से फ्यूचर ग्रुप को कर्ज कम करने में मदद मिलेगी। फ्यूचर जनराली देश की 10 से 12 टॉप इंश्योरेंस कंपनियों में से एक है। देश में इसकी अच्छी पैठ है। आगे ये कहा गया है कि ट्रू नॉर्थ घरेलू इंश्योरेंस सेक्टर को लेकर काफी बुलिश है और मैक्स बूपा करार के बाद वो इस सेक्टर में और अधिग्रहण की तलाश में है। इसके अलावा हीरो ग्रुप ने भी पहले इंश्योरेंस सेक्टर में अधिग्रहण करने की कोशिश की है। फ्यूचर ग्रुप देश का आज जाना माना ग्रुप है, लेकिन इस वक्त कर्ज की मार से ये जूझ रहा है। फ्यूचर ग्रुप के प्रमोटर्स पर कुल 11,970 करोड़ रुपए का कर्ज है। प्रमोटर्स के कुल गिरवी रखे शेयर्स की कीमत फ्यूचर ग्रुप की नेटवर्थ का नब्बे फीसदी हिस्सा है। खबरें ऐसी भी हैं कि फ्यूचर रिटेल ने डिफॉल्ट किया है। कुछ अखबारों ने फ्यूचर ग्रुप के डिफॉल्ट की खबरें भी छापी हैं। खबरों के मुताबिक बैंकों ने फ्यूचर रिटेल और उनके प्रमोटर्स पर शेयर किसी दूसरे रिटेल कंपनी में विलय के लिए दबाव डाला है। दरअसल बैंकों को डर यह है कि अगर फ्यूचर ग्रुप के शेयर्स में और गिरावट आई तो बैंक्स की मुश्किल बढ़ जाएगी। यही वजह है कि बैंक फ्यूचर ग्रुप पर एसेट सेल करने के लिए दबाव डाल रहे हैं। इससे पहले फ्यूचर ग्रुप ने 2012 में पैंटलून रिटेल को बेचकर अपना कर्ज चुकाया था। पैंटलून को किशोर बियानी ने उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू किया था, जो उनका पहला ब्रांड था। पैंटलून के बाद बियानी ने कई ब्रांड्स को बेचा। इनमें फाइनेंशियल सर्विसेज को वारबर्ग के साथ 2012 में बेचा गया। 2013 में समूह ने जनरल इंश्योरेंस बिजनेस में पचास फीसदी हिस्सा एल एंड टी को 560 करोड़ रुपए में बेचने का फैसला किया था, लेकिन एक साल बाद इस डील को कैंसिल कर दिया गया। फ्यूचर ग्रुप के चेयरपर्सन किशोर बियानी ने मात्र एक छोटी सी साड़ी की दुकान से व्यापार शुरू किया था। अपने दादा के साथ किशोर साड़ियों का बिजनेस करने के लिए राजस्थान से मुंबई आए थे। वहां किशोर ने साड़ी के कारोबार से अपनी एक पतलून बनाने की दुकान खोली और ट्राउजर्स बनाना शुरू किया। किशोर बियानी ने बिजनेस को बढ़ाने के लिए शेयर बाजार का रुख किया। वहां से पैसा कमाकर उन्नीस सौ में उन्होंने गोवा में पैंटलून का पहला शोरूम खोला। इसके बाद साल उन्नीस में पैंटलून को बतौर ब्रांड के रूप में खड़ा किया गया। बाद में किशोर ने अपने ब्रांड को नए आयाम तक पहुंचाया और फ्यूचर ग्रुप खड़ा किया। इसके बाद साल 2001 में बिग बाजार की नींव रखी गई। फ्यूचर ग्रुप के नाम के साथ food bazaar, fashion at Big Bazaar, factory, home town, central, E zone जैसे कई ब्रांड्स जुड़ गए। लेकिन आज फ्यूचर ग्रुप संकट में है। किशोर बियानी जैसे दिग्गज कारोबारी इस संकट से जल्द बाहर आ सकेंगे या नहीं, ये एक बड़ा सवाल है।